Monsoon की वापसी शुरू होने लगी है। जी हां, कानपुर समेत पूरे यूपी में मानसून अब वापस जा रहा है। अगले तीन दिनों में मानसून वापस लौट जाएगा, लेकिन लौटते हुए बादल भी छिटपुट बारिश का दौर जारी रखेंगे। यूपी ईस्ट में बारिश का दौर अभी चार दिनों तक बना रह सकता है। मौसम विभाग की माने तो 17 सितंबर से यूपी में मानसून वापस लौटने लगता है। वहीं मौसम विभाग ने संभावना जताई है कि राजस्थान से अगले सप्ताह मानसून की विदाई शुरू हो जाएगी। छत्तीसगढ़ से मानसून की विदाई अक्टूबर के पहले सप्ताह में मानी जा रही है। इसी बीच 21 से 24 सितंबर के बीच यहां बरसात का एक और दौर आएगा। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर पश्चिमी भारत में क्षोभ मंडल के निचले स्तर पर एक प्रति चक्रवात बना हुआ है। इसके कारण अगले पाँच दिन राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ और दिल्ली में बारिश होने की संभावना बहुत कम है। दक्षिण पश्चिम मानसून की विदाई के लिए स्थिति अनुकूल हो रही है। संभावना है कि अगले सप्ताह मानसून की विदाई राजस्थान और उसके आसपास के क्षेत्रों से शुरू हो जाएगी। रायपुर मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिकों का कहना है कि सामान्य तौर पर राजस्थान से लौटते मानसून को छत्तीसगढ़ की सीमा पार करने में 10 से 15 दिन का समय लगता है। अगर इस सप्ताह राजस्थान में वापसी शुरू हो गई तो अक्टूबर के पहले सप्ताह तक छत्तीसगढ़ से भी मानसून पीछे हट जाएगा। इससे पहले यहां बरसात का एक और मजबूत सिस्टम बन सकता है, जिसके प्रभाव से 21 से 24 सितंबर तक छत्तीसगढ़ में बरसात हो सकती है। इससे अधिकतर मध्य उत्तर क्षेत्र प्रभावित हो सकता है और उसके बाद बरसात कम होती जाएगी। Bureau report, market times TV.